हेलो एवरीवन, आपका एक बार फिर से वेलकम करते हैं आज के हमारे इस फ्रेश वीडियो पे। तो आज इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा Mahindra Manulife multi asset allocation fund direct growth का जो अभी करंट में NFO आया है इसके बारे में। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपके साथ कंप्लीट डिस्कस करूंगा Mahindra Manulife multi asset allocation fund direct growth NFO के बारे में कि ये कब स्टार्ट हुआ, कब खत्म होगा, इसके अंदर आप मिनिमम इन्वेस्टमेंट क्या कर सकते हैं, ये फंड जो है हमारे लिए कैसा रहेगा, क्या इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, ये सारी जानकारी कंप्लीट इस वीडियो के अंदर आपको देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो अब बात करते हैं Mahindra Manulife multi asset allocation fund direct growth का जो NFO है यानी कि new fund offer है, ये एक हाइब्रिड म्यूचुअल फंड है, साथ ही साथ मल्टी असिस्ट एलोकेशन के अंदर आता है और यह काफी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड रहने वाला है। ये म्यूचुअल फंड का जो NFO लॉन्च किया गया, ये लॉन्च हुआ है 20 फरवरी 2024 को और इसका इन डेट जो है यानी कि NFO जो इंड होगा वो होगा 5 मार्च 2024 को। और इसका अलॉटमेंट डेट यानी कि ये जो NFO आपके म्यूचुअल फंड में कन्वर्ट होगा वो होगा 13 मार्च 2024 को। और एनएवी की बात क्या करना है, जब भी कोई new fund offer आता है तो आपको मालूम ही होगा कि एनएवी का प्राइस 10 रुपया से ही स्टार्ट होता है। तो सबसे पहला पॉइंट लॉन्च डेट याद रखेंगे 20 फरवरी और इन डेट जो है 5 फरवरी 2024 को हो जाएगा। और आपका जो NFO mutual fund में कन्वर्ट होगा वो होगा 13 मार्च 2024 को। इसकी एक्सपेंस रेशियो की बात करते हैं तो इसका एक्सपेंस रेशियो का डाटा अभी नहीं आया है। हालांकि एग्जिट लोड की बात करें, यदि आपकी पैसे की कभी जरूरत पड़ गया और अगर आप इस म्यूचुअल फंड से अपना पैसा निकालते हैं तो जो भी आप इन्वेस्ट किया है उस इन्वेस्टमेंट का यदि आप 3 महीने के अंदर वो इन्वेस्टमेंट निकाल लेते हैं 3 महीने के अंदर, तो आपको 0.50% का एग्जिट लोड देना होगा। और स्टाम्प ड्यूटी की बात करते हैं तो स्टाम्प ड्यूटी है 0.005%। इसके अंदर मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट यानी कि एसआईपी सॉरी लमसम 1000 का सेट किया गया है और एसआईपी 500 का सेट किया गया है। यानी कि मिनिमम इन्वेस्टमेंट अमाउंट इसमें फर्स्ट टाइम या फिर कहे वन टाइम तो 1000 का रखा गया है और एसआईपी 500 रुपया का रखा गया है। इसकी fund house and investment objects को देखते हैं तो Mahindra Manulife mutual fund total asset में अभी इंडिया पे कितना नंबर पे रैंक करता है इसका डाटा अवेलेबल नहीं है। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था 4 फरवरी 2016 को और इसका आज के डेट में टोटल असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है 18,925 करोड़ का। अब हम लोग बारे, इसके बारे में कुछ और देखते हैं तो Mahindra Manulife multi asset allocation fund direct growth NFO ये एक हाइब्रिड म्यूचुअल फंड है और ये लॉन्च किया गया है Mahindra Manulife mutual fund की तरफ से। ये म्यूचुअल फंड स्टार्ट हुआ था 4 फरवरी 2016 को। इसका करंटली असिस्ट अंडर मैनेजमेंट है 18,926 करोड़ का और लेटेस्ट एनएवी जैसे कि ये nfo है तो 10 रुपया है। ये Mahindra Manulife multi asset allocation fund NFO ये काफ़ी हाई रिस्क म्यूचुअल फंड रहने वाला है। इसमें मिनिमम एसआईपी अमाउंट 500 रुपया का सेट किया गया है और मिनिमम लमसम 1000 का सेट किया गया है। यदि आप तीन महीने के अंदर अपना इन्वेस्ट किया हुआ पैसा निकालते हैं तो आपको 0.50% का एग्जिट लोड देना होगा। अब हम लोग बात करते हैं कि क्या हमें Mahindra Manulife multi asset allocation fund direct growth के अंदर इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या फिर नहीं करना चाहिए। तो बेसिकली आज के डेट में यदि आप देखेंगे तो महिंद्रा मैनुलाइफ मल्टी जो है, Mahindra Manulife mutual fund का जितना भी आप फंड देखेंगे वो इस साल काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। चाहे इसकी स्मॉल कैप के भी यदि हम लोग बात करेंगे Mahindra Manulife multi assist small cap का, तो उसने भी काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया है। यानी कि लगभग देखेंगे तो महिंद्रा मैनुलाइफ का सभी प्रकार का म्यूचुअल फंड काफ़ी अच्छा रिटर्न, पास्ट रिटर्न दे करके आया है। तो इस हिसाब से यदि इस नज़रिए से हम लोग देखें तो ये म्यूचुअल फंड भी आपके लिए सही रहेगा, आप इसके अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। मैं हालांकि मैं कोई एक सेमी रजिस्टर्ड व्यक्ति नहीं हूं, तो जब भी आप इन्वेस्टमेंट करें या फिर पैसा निकालें अपना म्यूचुअल फंड या फिर स्टॉक मार्केट से, तो अपना जो है फंड मैनेजर से सलाह जरूर लें। तो फिर मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट को इस तरीके का वीडियो की अच्छी जानकारी को लेकर के।